हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों, शिक्षा भर्ती जुड़ी कोई भी अपडेट हो मैं आपके पास जरूर लाता हूं और साथ में जो आप कमेंट करते हैं उन पर भी वीडियो जरूर बनाता हूं। सुबह मैं आपके पास एक वीडियो लेकर आया था कि हाई कोर्ट से अंतरिम आदेश जारी, 14% ओबीसी आरक्षण के अनुसार होगी भर्ती। तो इसमें मैंने पूरा विश्लेषण किया था। इस पर ही काफ़ी कमेंट आए हैं उन भाई बहनों के जिनके नाम जो है चयन सूची में है। तो दोस्तों, इस पर मैंने एक वीडियो बना दिया था करीबन सितंबर 2020 में, वही वीडियो मैं आज शेयर करने वाला हूं इस वीडियो में। साथ में दोस्तों, यदि आपकी जर्नल में सिलेक्शन हुआ है तो आपके सिलेक्शन पर कोई भी असर नहीं पड़ेगा। ये जो रिजर्वेशन 27% है वो अभी वही रहेगा, लेकिन नियुक्ति यदि करनी है तो हाई कोर्ट ने अंतरिम आदेश जारी किया है कि 14% के हिसाब से आप कर सकते हैं। तो वो पूरा विश्लेषण इस वीडियो में आपको मिल जाएगा। तो यदि आपने नहीं देखा इस वीडियो को जरूर देख लें। और अब मैं शेयर करने जा रहा हूं आपके सितंबर 2020 का वीडियो, जिसे आप देखें और समझें कि यदि 27% से 14% जो रिजर्वेशन किया गया ओबीसी भाई बहनों का, तो जो चयन सूची है और प्रतीक्षा सूची है उस पर क्या असर होगा दोस्तों। तो पूरा विश्लेषण जो है government के आदेश अनुसार है। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों, अक्सर जो आप कमेंट करते हैं उन पर मैं वीडियो जरूर लाता हूं। मैं सुबह एक वीडियो लेकर आया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि जो हमारे शिक्षा मंत्री जी हैं उन्होंने बयान दिया है कि जब तक रिजर्वेशन का फैसला नहीं आ जाता और जिसकी सुनवाई आपके आगामी 23 सितंबर को है, तब तक हम आपके वर्ग एक और वर्ग दो की काउंसलिंग की प्रक्रिया आगे नहीं बढ़ा सकते। तो उसमें बहुत से भाई बहन ये जानना चाह रहे हैं कि सर, जो भी रिजर्वेशन है यदि वो कम हो जाता है तो अभी हमारा नाम चयन सूची में है, क्या हम उससे बाहर हो जाएंगे? इस बारे में बात करेंगे। सेकंड, ये क्वेश्चन मेरे सामने आया दोस्तों कि अभी जो लिस्ट बनी है क्या वो 27% जो रिजर्वेशन है ओबीसी वो उसमें लागू है क्या? साथ में जो 10% ईडब्ल्यूएस है क्या वो उसमें लागू है? तो डेफिनेटली दोनों रिजर्वेशन लागू है, उसके बारे में भी मैं आपको प्रूफ के साथ बताऊंगा। तो दोस्तों, ये दो सवाल हैं, क्या जो अभी लिस्ट बनी है उसमें 27% ओबीसी आरक्षण है? डेफिनेटली है दोस्तों, उसके बारे में हम जान लेते हैं। इसके लिए हमें एमपी ऑनलाइन के पोर्टल पर जाना होगा, डीपीआई पर क्लिक करना होगा। वर्ग एक और वर्ग दो में सेम आदेश डले हुए हैं तो आप किसी पर भी जा सकते हैं। और यहाँ पर आप देख रहे हैं ओबीसी आरक्षण है ना, तो इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको वो डॉक्यूमेंट्स मिल जाएगा जिसका हवाला मैं देने वाला हूँ। तो दोस्तों, ये वो आदेश है भोपाल दिनांक 9 मार्च 2019 से निकला है, जो कि आपके 27% रिजर्वेशन को लागू करने के लिए दिया गया था। और इसके आदेश अनुसार ही आपके जो रिजर्वेशन है वो लागू किया गया है। जैसे कि इसमें आप नीचे देखेंगे, जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं, मूल अधिनियम की धारा चार में, उपधारा दो में, खंड एक में। उपखंड का में शब्द और अंक अन्य पिछड़ा वर्ग चौदह प्रतिशत के स्थान पर शब्द और अंक अन्य पिछड़ा वर्ग सत्ताईस प्रतिशत स्थापित किया जाता है। यानी कि जहाँ पर पहले चौदह प्रतिशत पढ़ा जाता था, अब मुझे सत्ताईस प्रतिशत पढ़ा जाएगा कुल मिलाकर। यहाँ पर लिखा है, उपखंड खा में शब्द और अंक अन्य पिछड़ा वर्ग से चौदह प्रतिशत के स्थान पर शब्द और अंक अन्य पिछड़ा वर्ग में सत्ताईस प्रतिशत स्थापित किया जाए। तो ये आप देख रहे हैं पॉइंट दोस्तों तो इसी के पॉइंट के आधार पर जो है आपकी लिस्ट बनाई गई है, जिसमें आपके 27 परसेंट ओबीसी रिजर्वेशन भी लागू है और 10 परसेंट जो ईडब्ल्यूएस है वो भी यहाँ पर लागू है। ईडब्ल्यूएस के लिए आप ये दो फोल्डर यहाँ पर देख रहे हैं जिसमें आपको आदेश मिल जाएँगे। तो 10 परसेंट जो ईडब्ल्यूएस था उसका भी अपडेट किया गया दोस्तों और वो भी लागू किया गया। अब जो सुनवाई चल रही है ओबीसी केस पे जो 27 परसेंट लागू है उसकी जो सुनवाई है दोस्तों वो 23 सितंबर को है। जैसे यहाँ पर आप डेट देख रहे हैं तेईस नौ दो हज़ार बीस तो ये आपकी आगामी डेट है दोस्तों। थोड़ा सा मैं आपको केस की डिटेल दे दूँ दोस्तों। जो government है उनका ये मानना है कि जो जनसंख्या है ओबीसी भाई बहनों की, उसके हिसाब से उन्होंने आरक्षण डिसाइड किया है और वो 27 परसेंट हो जाता है। कोर्ट ने जो संज्ञान में लिया है वो इस हिसाब से लिया है कि उनका कहना यह है कि 50 परसेंट से ऊपर आप रिजर्वेशन नहीं दे सकते हैं, यदि 27 परसेंट लागू होता है तो जो रिजर्वेशन है टोटल वो 50 परसेंट से ऊपर निकल जाता है। तो उस हिसाब से उन्होंने संज्ञान में ले लिया। मैं ये किस आधार पर कह रहा हूँ वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों जो ओबीसी का आरक्षण पर सुनवाई चल रही है उसका जो संज्ञान में लिया गया है ये वो डॉक्यूमेंट्स है, जबलपुर है, डेट आपकी देख रहे हैं आप उन्नीस तीन दो हजार उन्नीस है ना। अब इसमें आप यदि ध्यान से देखेंगे दोस्तों, इन लाइनों को यदि आप ध्यान से देख रहे होंगे दोस्तों, तो यहाँ पर लिखा है कि 14 परसेंट से जो है 27 परसेंट किया गया है और पहले से जो रिजर्वेशन है एक 16 परसेंट है, एक 20 परसेंट है, तो सबको यदि मिला दिया जाए दोस्तों, यदि सबको जोड़ा जाए तो आप नीचे देख रहे हैं कि 63 परसेंट हो जाता है और इस पर ही सुनवाई चल रही है। जो government है उन्होंने अपना पक्ष रख दिया है कि हमने क्यों 27 परसेंट आरक्षण दिया है और उन्होंने जो तर्क रखा है वो यही रखा है कि जो जनसंख्या है उसके हिसाब से हमने उन्हें रिजर्वेशन 27 परसेंट दिया है। कोर्ट की सुनवाई ये चल रही है कि 50 परसेंट से ऊपर रिजर्वेशन निकल गया है, तो अब उनका क्या डिसीजन रहता है, क्योंकि एक महीना जो है उन्होंने समीक्षा के लिए मांगा था जो आपके government ने जो भी आंसर दिया है उसके लिए, और अब आपकी जो अगली डेट है वो 23 सितंबर है दोस्तों।
तो दोस्तों, पहला क्वेश्चन तो आपको मिल गया है कि क्या लिस्ट 27 परसेंट ओबीसी आरक्षण के साथ बनी है? जी हाँ, बनी है। सेकंड जो आपका क्वेश्चन है, क्या आरक्षण कम होने से चयन सूची वाले लोग बाहर हो जाएंगे? अब यहाँ पर दोस्तों क्वेश्चन वाचक चिन्ह है कि यह कम होगा कि वही रहेगा। यदि वही रहता है जो कि अभी वर्तमान में है तो आपकी लिस्ट में कोई भी बदलाव नहीं होगा, जैसी लिस्ट है उसी के साथ फिर काउंसलिंग शुरू हो जाएगी। यदि कम किया जाता है, जिसकी आप पूछ रहे हो लगातार कि यदि सर कम किया जाता है तो फिर क्या होगा, फिर क्या लिस्ट में बदलाव होगा, तो डेफिनेटली जो नया आदेश पारित किया जाएगा हाई कोर्ट की तरफ से, उसके हिसाब से आपकी लिस्ट अपडेट हो जाएगी। कुछ मैं उदाहरण इसके लिए लाया हूं जिससे आप बेहतर समझ सकेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आप उदाहरण देखें कि चयन सूची और प्रतीक्षा सूची, ये दो चीजें आपकी डली हुई है एमपी ऑनलाइन पर। अब मान लो चयन सूची में कौन है जिनके नंबर सबसे अच्छे आए, ए प्लस हैं, एक और कैंडिडेट है जिसके ए प्लस नंबर आए, उसके नीचे फिर ए वाले हैं जिनके नंबर थोड़े कम आए। प्रतीक्षा सूची में कौन आ गया, बी प्लस वाला आ गया, उसके नीचे भी बी प्लस वाला है, दोनों के नंबर एक जैसे हैं। फिर उसके बाद बी वाला है, उसके नीचे भी बी वाला है। ये आपकी प्रतीक्षा सूची में आए। क्यों आए? क्योंकि जो चयन सूची के नंबर हैं उनसे इनके नंबर कम है दोस्तों। तो यहाँ तक तो आपको क्लियर हो गया होगा। अब इसके बाद यदि रिजर्वेशन कम होता है, जैसे कि बहुत से भाई बहन के मन में शंका चल रही है, तो क्या हम चयन सूची से बाहर हो जाएंगे? तो उसका हम एक उदाहरण देख लेते हैं। यदि सूची में बदलाव हुआ दोस्तों, क्योंकि अब यह कंफर्म नहीं है, जब तक आपका फैसला नहीं आ जाता कुछ भी कंफर्म नहीं है, तो यदि सूची में बदलाव हुआ तो चयन सूची में कौन रह जाएंगे? जैसे दो सीटें हैं तो ए प्लस ए प्लस वाले नंबर ले जाएंगे, और जो यहाँ पर चयन सूची में थे यदि बदलाव हुआ तो वो प्रतीक्षा सूची में जाएंगे, बाहर तब भी नहीं होंगे, वो कहाँ जाएंगे? प्रतीक्षा सूची में। ठीक है, तो जो ए नंबर वाले थे वो प्रतीक्षा सूची में जाएंगे, बी प्लस बी प्लस वाले हैं जो कि पहले टॉप पे चल रहे थे उनकी जो रैंकिंग है वो थोड़ी सी नीचे आ जाएगी। प्रतीक्षा सूची से बाहर कौन से होंगे? जो बॉर्डर पे हैं, यानी कि जिनके नंबर इनसे कम थे वो प्रतीक्षा सूची से दोस्तों बाहर हो जाएंगे। लेकिन जो लोग बाहर हुए हैं उनका भी एक मौका मिल सकता है जनजाति विभाग में, क्योंकि आप किसी एक नियुक्ता की सूची में ही अपना नाम दर्ज करा सकते हैं, दो नियुक्ता की सूची में दर्ज नाम नहीं करा सकते हैं, ये नियम है। इस नियम को भी मैं बता देता हूं, अट्ठाईस आठ दो हजार अठारह के आदेश अनुसार। ये भी आदेश आपको नियोजन प्रक्रिया के अंतर्गत पोर्टल पर मिल जाएगा। ये हमारा अट्ठाईस आठ दो हजार अठारह का आदेश है जिसके अनुसार आपकी नियोजन की प्रक्रिया की जा रही है।
इसमें पेज नंबर पाँच, पॉइंट नंबर आठ दशमलव तीन में लिखा है, एक अभ्यर्थी का नाम एक से अधिक नियुक्ता की सूची में सम्मिलित नहीं किया जाएगा, अर्थात उसके द्वारा दिए गए विकल्प के मेरिट के क्रम में एक बार चयन हो जाने के पश्चात उसी अभ्यर्थी का नाम अन्य नियुक्ता की सूची में सम्मिलित नहीं किया जाएगा। या तो वो एजुकेशन डिपार्टमेंट में ज्वाइनिंग देगा या फिर जनजाति विभाग में ज्वाइनिंग देगा, दोनों को एक सूची में सम्मिलित यानी कि उसका दो जगह नाम नहीं आ सकता है ना दोस्तों। दूसरा क्वेश्चन ये मन में आ सकता है कि सर वर्ग एक की जितनी भी लिस्ट आई थी उसमें सभी नाम रिपीट हुए हैं, तो अभी जो नाम रिपीट हुए हैं दोस्तों वो तब हुए हैं जब आपका वेरिफिकेशन पूरा नहीं हुआ है। जिस दिन आपका वेरिफिकेशन पूरा हो जाएगा और जो आपकी फाइनल लिस्ट जारी होगी और उसके बाद आप ज्वाइनिंग देंगे तो जनजाति विभाग से उनके नाम ऑटोमेटिकली हट जाएंगे दोस्तों। और जनजाति विभाग में कौन के नाम आएंगे दोस्तों? जो प्रतीक्षा सूची में है, क्योंकि यहाँ पर उनका चयन सूची में ना आया हो एजुकेशन डिपार्टमेंट में, लेकिन वो प्रतीक्षा सूची में अपने नंबरों के आधार पर आए हैं तो वहां पर उनकी चयन सूची में नाम आने के चांसेस सबसे ज्यादा हैं। और जो प्रतीक्षा सूची से बाहर है वो प्रतीक्षा सूची में आ जाएंगे यहाँ पर, और जो प्रतीक्षा सूची में है वो चयन सूची में आ जाएंगे जनजाति विभाग की जो लिस्ट जारी होगी उसमें दोस्तों, ठीक है। तो ये पूरा कैलकुलेशन था दोस्तों। अब ये कहना कि आप बाहर हो जाओगे तो ऐसा नहीं है। यदि आपका चयन सूची में नाम है दोस्तों तो आप अपने मेरिट के आधार पर आए हो। रिजर्वेशन यदि वही रहता है तो आपकी जो लिस्ट डली है उसमें वो रिजर्वेशन पहले से ही लागू है, लिस्ट अपडेट नहीं होगी। यदि रिजर्वेशन कम ज़्यादा होता है तो डेफिनेटली फिर नई लिस्ट डाली जाएगी और उस हिसाब से वो अपडेट हो जाएगी दोस्तों। तो जो यदि आपका कम हो जाता है, ओबीसी भाई बहन हो गए या फिर अन्य जो केस लगे हुए हैं जैसे कि आपके ईडब्ल्यूएस पे भी एक लगा हुआ है, तो उन लोगों का नाम प्रतीक्षा सूची में आ जाएगा। हाँ, प्रतीक्षा सूची पे जो बॉर्डर पर हैं वो जरूर बाहर हो जाएंगे एजुकेशन डिपार्टमेंट से, लेकिन वहां पर चांस बनेंगे आपके जनजाति विभाग में। जनजाति विभाग की जो लिस्ट है वो फिर से अपडेट होती है। जैसे ही आपका एजुकेशन डिपार्टमेंट की फाइनल सूची जारी होगी, ज्वाइनिंग लिस्ट जारी होगी, उसके बाद जो उसमें नहीं आ पा रहे हैं वो जनजाति विभाग में जॉब ले सकते हैं, उनकी ज्वाइनिंग हो सकती है दोस्तों। तो ये वीडियो एक सूचना मात्र था, आपने इसे देखने के लिए इतना समय निकाला उसके लिए तहे दिल से धन्यवाद।